Hello and welcome to the aimersclasses। कैसे हैं आप लोग? हम लोग थर्मोडायनेमिक्स पढ़ रहे थे और कल हमने कार्नोट साइकिल पढ़ा था और हाँ एंट्रोपी हम पढ़ चुके हैं, कार्नोट साइकिल पढ़ चुके हैं, TdS इक्वेशंस भी हमने कल देखे थे, ठीक है। तो आज देखेंगे, हाँ कल मैंने कुछ कार्नोट साइकिल के कुछ ड्रॉबैक्स बताए थे और कुछ कुछ ऐसे पॉइंट्स बताए थे जिनको आपको याद करना है। ये सभी कार्नोट साइकिल से रिलेटेड हैं और रिवर्सिबल इंजन से रिलेटेड है, ठीक है। ड्रॉबैक्स देखते हैं। Drawbacks of Carnot cycle. All the process are reversible in which uh, which is impossible to achieve practically. मैंने आपको बताया था कि जो कार्नोट साइकिल है उसमें जो हमारी प्रोसेस होती हैं, चारों प्रोसेस हमारी रिवर्सिबल प्रोसेस होंगी। जो फर्स्ट प्रो, दो प्रोसेस हमारी आइसोथर्मल होती हैं एंड दो प्रोसेस हमारी आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होती हैं। तो इन्हें तो इन्हें प्रैक्टिकली अचीव करना इम्पॉसिबल होता है। जितनी भी हमारी रिवर्सिबल प्रोसेस होती हैं हम उन्हें अचीव नहीं कर सकते, लेकिन हम मान के चलते हैं जैसे कोई भी हम अगर हम कोई भी कैलकुलेशन करते हैं तो हम रिवर्सिबल लेकर ही करते हैं, क्योंकि रिवर्सिबल ही हमें मैक्सिमम एफिशिएंसी उसकी मिलती है। सेकंड पॉइंट है, to achieve the isothermal condition the process has to be extremely slow. मैंने आपको पहले बताया था कि अगर हमें आइसोथर्मल कंडीशन अगर हमें अचीव करनी है तो हमारी जो प्रोसेस है वो बहुत ही स्लो प्रोसेस होगी, ठीक है। And to achieve the adiabatic condition the process has to be extremely fast, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या है, the area under P V curve is having very narrow region. मैंने आपको बताया था कि जो पीवी कर्व हमें मिलता है वो बहुत ही नैरो रीजन होता है। And moreover the swept volume is very large. मैंने आपको कल एक डायग्राम भी बनाया था पीवी, ठीक है, तो इस तरीके से हमारा कर्व मिला था, ठीक है। तो जो हमारा रीजन होता है वो बहुत ही नैरो रीजन होता है, बहुत ही पतला रीजन होगा, लेकिन जो स्वेप्ट वॉल्यूम होगा हमारा, this is our swept volume, swept volume, तो ठीक है। तो moreover the swept volume is very large, जो हमारा स्वेप्ट वॉल्यूम होगा वो बहुत ही लार्ज होगा, तो प्रैक्टिकली अचीव करना इससे इम्पॉसिबल है, ठीक है। कुछ पॉइंट्स है जो हमें याद करने पड़ेंगे। The efficiency of the reversible engine is always greater than irreversible engine. जो एफिशिएंसी रिवर्सिबल इंजन की होती है always greater than efficiency of irreversible engine, ठीक है। And maximum possible efficiency of the reversible engine is is given by Carnot. जो हमें मैक्सिमम जितनी भी हमारे रिवर्सिबल इंजन होते हैं, जैसे कि हमारे ब्रेटन साइकिल है और कार्नोट साइकिल हुआ, ऑटो साइकिल है, डीजल साइकिल, जो हमारे रिवर्सिबल है, ठीक है, तो उनमें सबसे ज्यादा एफिशिएंसी हमें किसकी मिलेगी, कार्नोट साइकिल की हमें एफिशिएंसी मिलेगी, ठीक है। कार्नोट साइकिल की एफिशिएंसी सबसे मैक्सिमम होती है। रैंकाइन साइकिल है, ब्रेटन साइकिल है, स्टर्लिंग साइकिल है, ठीक है। एंड थर्ड पॉइंट क्या है, Carnot efficiency is the function of temperature only. हाँ, जो एफिशिएंसी निकली थी हमारी, efficiency Carnot one minus T lower upon T higher. ठीक है, तो एफिशिएंसी हमारी कार्नोट साइकिल की एफिशिएंसी सिर्फ टेम्परेचर का फंक्शन है, efficiency is the function of temperature only. इसको सिर्फ टेम्परेचर से मतलब है, वर्किंग फ्लूइड क्या है कोई मतलब नहीं है इसे। ठीक है, फोर्थ पॉइंट क्या कहता है, if n number of reversible engine operating between same temperature limit with different working fluid then the value of maximum possible efficiency और आइडियल एफिशिएंसी और Carnot efficiency is having same value. कोई भी बहुत सारे हमारे पास n numbers of reversible engine हैं और वो सेम टेम्परेचर लिमिट पर वर्क कर रहे हैं, उनकी टेम्परेचर लिमिट जो है सेम है, ठीक है, ऑपरेटिंग सेम टेम्परेचर लिमिट। अब उनमें हम फ्लूइड जो यूज कर रहे हैं, वर्किंग फ्लूइड यूज कर रहे हैं, वो हम डिफरेंट ले रहे हैं, तब हमारी जो एफिशिएंसी होगी एन नंबर्स के एन नंबर्स जो रिवर्सिबल इंजन है उनकी जो एफिशिएंसी होगी वो सेम होगी, क्योंकि रिवर्सिबल इंजन का फ्लूइड पर कोई डिफरेंस नहीं लाता, फ्लूइड के कारण उसकी एफिशिएंसी में चेंजेस नहीं होता, जो कि हमारी कार्नोट एफिशिएंसी कहलाती है। Carnot efficiency is independent of working fluid. देख चुके हैं कि फ्लूइड से कोई एफिशिएंसी को लेना देना नहीं है, इसकी एफिशिएंसी सिर्फ टेम्परेचर का फंक्शन होती है। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो हमने लिख लिए हैं और इनको आप लोग लिख लीजिए और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। इसके बाद हम देखेंगे, हाँ, कल मैंने आपको एक प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि अगर हमारे पास दो या दो से अधिक इंजन्स हैं जो जो कि हमारे रिवर्सिबल इंजन है और वो सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है, तब हमारी ओवरऑल एफिशिएंसी क्या होगी, एंड if efficiency हमारी दोनों इंजन्स की सेम है, ठीक है, तब Intermediate temperature क्या होगा, और अगर वर्क आउटपुट सेम है तब Intermediate temperature क्या होगा। तो ये तीन केस है हमारे पास, तीन तीन केसों को हम देखते हैं। सबसे पहले लिखते हैं there are two reversible engine operating in series hmm, operating in series the heat rejected by the engine A, heat rejected by the engine A directly to engine B. ठीक है, then find out then find out the expression of intermediate temperature, expression of intermediate temperature. A point लेते हैं, if efficiency of A equals to efficiency of B, both engine have a equal efficiency. And B point क्या है हमारा, if W one equals to W two, जो वर्क आउटपुट होगा इंजन वन और इंजन टू के लिए वो हमारा सेम है, A and B। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट देखते हैं। फर्स्ट क्या है, if efficiency of A equals to efficiency of B। ठीक है, सबसे पहले डायग्राम बनाएंगे, सीरीज कनेक्टेड है दो इंजन, तो सीरीज में इसको बना लिया। ठीक है, temperature this T one and T three, T two कोई मीडियम Intermediate temperature है, this is W one, this is W two, Q one, Q two, Q three, E one engine and E two engine. ठीक है, इसको A ले लिया, E A and E B। हाँ, तो हमारा एफिशिएंसी क्या है, सेम है, तो एफिशिएंसी ऑफ A क्या होगी हमारी, one minus T two upon T one. ठीक है, यहाँ पर कोई टेम्परेचर होगा टी टू टेम्परेचर, यहाँ पर कोई टी टू टेम्परेचर होगा जो कि हमारा Intermediate temperature है। ठीक है, एफिशिएंसी ए क्या होगी एंड एफिशिएंसी ऑफ बी क्या होगी, one minus T three by T two. ठीक है, तो एफिशिएंसी क्या है हमारी, इक्वल है, तो इक्वल कर देंगे, efficiency B minus T two upon T one minus T three upon T two, cancel out हो जाएगा, माइनस भी कैंसिल आउट हो जाएगा, वन कैंसिल आउट हो जाएगा, तब हमारे पास क्या बचा, टी टू बराबर T one and T three under root. ठीक है, तो जो हमारा Intermediate temperature आएगा इन एफिशिएंसी सेम, तो हमारा Intermediate temperature क्या आएगा, under root T one T two T three. ठीक है, और टी टू क्या है हमारा intermediate temperature, this one is Intermediate temperature, ठीक है। इस कंडीशन में हमारा क्या आया, जब एफिशिएंसी सेम है तो Intermediate temperature आया integrate under root T one T three. Second point क्या है हमारा, if work output by engine A equals to work output by engine B, इस कंडीशन में क्या होगा, सेम ही हमारा जो डायग्राम है सेम रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं, ठीक, डब्ल्यू ए, इसको हम ए लिख लेते हैं, ठीक है, A and this one is B। तो डब्ल्यू ए क्या होगा हमारा, Q one minus Q two, and W B क्या होगा, डब्ल्यू बी क्या होगा, हाँ डब्ल्यू बी क्या होगा, Q two minus Q three, ठीक है, ये डब्ल्यू बी है हमारा, विजुअल है ना, हाँ ओके, ठीक है। अब दोनों को इक्वल कर दिया तो Q one minus Q two equal Q two minus Q three. अब इन इनको सॉल्व करेंगे तो क्यू टू आ जाएगा हमारा क्या, Q one plus Q three, two Q two, तो क्यू टू क्या हो गया, Q one plus Q three by two, ठीक है। हम देख चुके हैं as we know that Q is directly proportional to T, ठीक है, बाय the temperature scale या केल्विन केल्विन टेम्परेचर स्केल, ठीक है। तब then Q to क्या लिख सकते हैं, T two, and Q one को लिख सकते हैं T one plus T three by two. तो Intermediate temperature क्या हो जाएगा हमारा, दोनों का मीन, ठीक है। तो यहां से हमारा दोनों कंडीशंस आ गई। अब if C point हम देखते हैं, if efficiency दोनों की इक्वल, एफिशिएंसी दोनों की इक्वल है एंड वर्क आउटपुट भी हो गया, तब ओवरऑल एफिशिएंसी क्या होगी, सी सी पॉइंट देखते हैं, overall efficiency, overall efficiency, overall efficiency के लिए फॉर्मूला लिखेंगे क्या होगा, C point, C overall efficiency, let us say efficiency O, ठीक है, ओ बी, ओ बी लिख दिए, एफिशिएंसी ओ बी। डायग्राम बनाएंगे पहले तो, This is T one and T three, W one, W two, Q one, Q two and Q three, ठीक है, ए एंड बी। तो इफिशियंसी क्या होगी हमारी, overall efficiency W net upon Q supply, जिसको हम बोलेंगे क्यू वन। डब्ल्यू नेट क्या होगा हमारा, W one plus W two upon Q one, ठीक है। हमने एफिशिएंसी क्या देखी थी, यहाँ पे देखते हैं एफिशिएंसी ऑफ वन या ए, ये हमारा वन है, ठीक है। एफिशिएंसी ऑफ वन क्या होगी हमारी, W one upon Q one, and efficiency of two क्या होगी हमारी, W two by Q two, ठीक है। तब यहां से हमारा डब्ल्यू वन क्या होगा, वन क्यू वन, एंड यहां से डब्ल्यू टू क्या होगा हमारा, एफिशिएंसी टू क्यू टू, ठीक है। तो इसमें वैल्यू पुट कर देंगे तो ओवरऑल एफिशिएंसी क्या होगी हमारी, efficiency one Q one upon Q one plus efficiency two Q two upon Q one, Q one से क्यू वन कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ओवरऑल एफिशिएंसी क्या होगी, efficiency efficiency one plus efficiency two Q two upon Q one, ठीक है। अब हमें संबंध देखना है क्यू टू और क्यू वन में हमारा रिलेशन क्या होगा। ओके, ठीक है। तो जो क्यू टू है हमारा, क्यू टू है वो क्या है हमारा, Q one minus W one, ठीक है। तो क्यू वन डब्ल्यू वन को क्या लिखेंगे हम, डब्ल्यू वन को लिखेंगे एफिशिएंसी वन क्यू वन, ठीक है। तो क्यू टू की वैल्यू हम पुट कर देंगे, कहाँ पे, इसमें पुट कर देंगे। तो ओवरऑल एफिशिएंसी क्या होगी, efficiency one plus efficiency two, Q two की value Q one minus efficiency one Q one upon Q one, efficiency one efficiency two one minus one, ठीक है। क्यू वन से क्यू वन कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारे पास क्या बचा, overall efficiency, efficiency one plus efficiency, इसको ब्रैकेट को तोड़ दिया तो efficiency two minus efficiency one and efficiency two, this is our overall efficiency.
तो इसको डायरेक्टली याद कर सकते हैं आप। अगर दो दो रिवर्सिबल इंजन हमारे सीरीज में, दो रिवर्सिबल हीट इंजन हमारी सीरीज में अगर कनेक्टेड हैं तो उनकी Intermediate temperature क्या होगा, जब हमारी एफिशिएंसी सेम होगी तो Intermediate temperature होगा under root T one and T three. जब हमारा वर्क सेम होगा, वर्क आउटपुट सेम होगा, तो हमारी Intermediate temperature क्या होगा, उनका मीन होगा, ठीक है, ज्योमेट्रिक मीन होगा T one plus T three by two. And overall efficiency क्या होगी, ओवरऑल एफिशिएंसी होगी efficiency of first engine plus efficiency of second engine minus product of efficiency one and efficiency two, ठीक है, this one is our overall efficiency. ठीक है, तो इसके बाद हम देखते हैं Available energy. Available energy का कॉन्सेप्ट देखते हैं कि क्या होता है Available energy. Available energy को हम Exergy भी बोलते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगा Available energy क्या है। कुछ लोग को इसमें बहुत डाउट आता है और परेशानी भी होती है कि Available energy क्या है, जबकि एनर्जी भी है, और Exergy क्या है, what is exergy, unavailable energy क्या है, तो इसको हम देखेंगे। Available energy, तो जो Available energy होती है, Available energy कुछ नहीं, कोई भी हमारे पास हीट इंजन है और इस, उस हीट इंजन से हमें जो मैक्सिमम वर्क मिलेगा, जो मैक्सिमम वर्क मिलेगा वो ही हमारी Available energy होगी। अब हमें मैक्सिमम वर्क किस में मिलता है, किस साइकिल में, रिवर्सिबल साइकिल मिलता है, वो हमारा कार्नोट साइकिल होता है। तो कार्नोट साइकिल में जो भी हमें मैक्सिमम वर्क मिलता है, कार्नोट साइकिल हमारा रिवर्सिबल इंजन है, तो हम ऐसा कह सकते हैं किसी भी रिवर्सिबल इंजन में जितना हमें मैक्सिमम वर्क मिलेगा वो हमारी Available energy होगी। और जो हीट रिजेक्टेड हो रही है, इंजन से रिजेक्टेड हो रही है, जो यूजफुल नहीं है, तो वह हमारे लिए Unavailable energy कहलाती है। अब जो Available energy है उसको हम Exergy भी बोलते हैं, ठीक है। तो इनकी हम डेफिनेशन लिख देते हैं, Available energy and unavailable energy, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं Available energy, इसको हम Exergy बोलते हैं और ए ई से प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो Available energy क्या होगी, it is the maximum amount of work which can be which can be extracted extracted by the from a certain heat input in a cycle, from a certain heat input in a cycle. ठीक है, that is our available energy. And हमारी Unavailable energy क्या होगी? Unavailable energy, तो Unavailable energy क्या है हमारी? Minimum amount of work that has been rejected to this to the sink. तो it is the minimum amount of heat that can be rejected rejected to the sink. ठीक है, तो इसको ऐसे समझते हैं, एक डायग्राम से समझते हैं इसको। This is our heat engine and this is our work, maximum work T one, T two, Q one, Q two. तो यहाँ पर हमारी Available energy क्या होगी? Available energy हमारी क्या होगी? Maximum work. And unavailable energy क्या होगी? Q to. ठीक है, Q to हमारी Unavailable energy होगी जो कि मिनिमम होगी। ठीक है, जो मिनिमम हीट रिजेक्टेड होती है वही हमारी Unavailable energy होगी, that is Q मिन। ठीक है, जैसे हमारी तो हमारी Unavailable energy होगी। अब हम इसको एंट्रोपी के फॉर्म में पढ़ देखते हैं, एंट्रोपी फॉर्म में क्या आएगी हमारी available energy and unavailable energy. ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं, सबसे पहले इसकी एंट्रोपी वो देखेंगे, एफिशिएंसी क्या होगी हमारी, एफिशिएंसी क्या होगी one minus T two upon T one and also W max upon Q input, जो हमारी क्यू वन है। ठीक है, तो यहां से हम देखेंगे One minus T two by T one W max upon Q one. ठीक है, तो डब्ल्यू मैक्स क्या होगा, Q one minus Q one T two upon T one. ठीक है, और सॉल्व करेंगे Q one minus T two Q one T one. ठीक है, तो क्यू वन टी वन क्या होगा हमारा, एक ग्राफ बना लेते हैं T S three and four, this is our T one T two, delta S S and T. ठीक है, हमारा कार्नोट साइकिल है, reversible Carnot Cycle. तो तो हमारा क्या होगा, W max Q one minus T two, Q one upon T one क्या होगा, तो जो हमारा क्यू वन है, this is our Q one and this is our Q two. ठीक है, तो Q one upon T one, Q one this Q one and upon T one क्या होगा, delta S, delta of S, because we know that we know that Q equals T D S, D Q equals T D S for a reversible engine के लिए हमारा वैलिड है, for a reversible cycle cycle के लिए हमारा वैलिड है। ठीक है, तो हमारा Q max क्या आ गया, Q one upon T two minus T one. ठीक है, तो जो W max है हमारा, W max है हमारा क्या है, Available energy. ठीक है, and T two del S क्या है हमारा, Unavailable energy. तो हमारा क्या होगा, available energy equals Q one minus unavailable energy, where unavailable energy क्या होगी हमारी, टी टू डेल्टा एस। तो यहां से हमारा available energy and unavailable energy का फॉर्मूला निकल आया। ठीक है, तो कोई भी क्वेश्चन आएगा तो डायरेक्ट सिंपल तरीके से इसी तरीके से कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप लोग भूल गए कि Available energy का फॉर्मूला क्या था, अनअवेलेबल एनर्जी का फॉर्मूला क्या था, तो आप लोग एक साइकिल हीट इंजन बनाइए, ठीक है, और वैल्यू पुट करिए कि उसमें हीट इनपुट क्या है, हीट रिजेक्शन क्या है, टी वन टेम्परेचर क्या है, टी टू टेम्परेचर क्या है, और मैक्सिमम वर्क हमें कितना मिल सकता है। तो that is our available energy and that that is our unavailable energy. ठीक है, तो यहाँ से हमारा Available energy और Unavailable energy का कॉन्सेप्ट खत्म होता है। अब एक एक कैलकुलेशन है जो हम अगले लेक्चर में देखेंगे कि loss of available energy when same heat is transferred through a finite temperature difference. मतलब हमारे पास टीएस डायग्राम है, ठीक है, this is our T S diagram, ठीक है, and this is our any cycle जो किसी टेम्परेचर में वर्क कर रही है और क्यू हम इसको हीट दे रहे हैं। अब अगर हम इसमें कुछ कंडीशंस पढ़ेंगे कि हमारी अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे और सेम हीट देंगे तो हमारा क्या फर्क पड़ेगा Available energy पे, ठीक है, Exergy पे। और अगर हम सेम हीट दे रहे हैं सेम हीट दे रहे हैं तब उसकी एंट्रोपी चेंज होगी और टेम्परेचर पे क्या डिफरेंस आएगा। अगर टेम्परेचर चेंज कर रहे हैं तो उसकी एंट्रोपी चेंज होगी तो उसकी Available energy में क्या चेंजेस आएंगे, तो वो हम देखेंगे कल के लेक्चर में, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर रहेगा कल का।